हेलो गाइस, नमस्ते। तो अम, पिछली दो वीडियोस में मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर यानी कि जो फिफ्थ ऑफ January 2019 में पेपर हुआ था एडवर्टीजमेंट नंबर 47 का, वो डिस्कस किया था। बेसिकली मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देती हूँ क्या होता है कि UPHESC बहुत सारे सब्जेक्ट्स में एग्ज़ाम कराता है, तो सारे सब्जेक्ट्स में एक ही दिन में एग्ज़ाम कराना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए एडवर्टीजमेंट नंबर 47 का जो एग्ज़ाम हुआ था वो तीन चरणों में हुआ था। तो इसीलिए हमारे पास जीएस के तीन पेपर्स हैं, यानी कि एक पेपर जो फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर 2018 में हुआ था, फिर दूसरा पेपर जो फिफ्थ ऑफ January 2019 में हुआ था और तीसरा पेपर जो ट्वेल्थ ऑफ January 2019 में हुआ था। तो पिछली दो वीडियोस में मैं फिफ्थ ऑफ January 2019 का पेपर डिस्कस कर चुकी हूँ, जीएस का पोर्शन, और आज हम लोग डिस्कस करेंगे फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर 2018 में जो पेपर हुआ था उसका। बेसिकली uh, अगर आपने पिछली दो वीडियोस देखी हैं और आप आज की वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी सिमिलैरिटी है क्वेश्चंस में। um, और अगर आपने पहले भी जो इससे पहले के जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स होंगे अगर वो भी देखे हैं तो आपको लगेगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस काफ़ी हद तक सिमिलर आते हैं। ठीक है, जैसे कि हमने पिछले पेपर में यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के ऊपर क्वेश्चन डिस्कस किया था, इस पेपर में भी यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के ऊपर क्वेश्चन है। तो एक तरीके से ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स ज़रूर देख के जाएं किसी भी एग्ज़ाम के लिए, not just for this exam, किसी भी एग्ज़ाम के लिए। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं, श्री गणेश करते हैं इस वीडियो का और 15 दिसंबर 2018 का पेपर डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, Indian education commission 1964-66 is generally known as. तो पहला ऑप्शन है राधा कृष्णन कमीशन। तो मैंने बोला था कि पिछला पेपर जो मैंने डिस्कस किया और अभी जो मैं पेपर डिस्कस करूंगी उसमें बहुत सारी चीज़ें कॉमन हैं। तो पहला ऑप्शन आप देख सकते हो राधा कृष्णन कमीशन है। तो जब मैंने पिछला पेपर डिस्कस किया था मैंने बताया था कि यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन जो बना था उसने यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन को बनाने का रिकमेंडेशन दिया था और उसको हेड किया था राधा कृष्णन ने। तो आपको राधा कृष्णन कमीशन को जब भी आप पढ़ोगे आपको यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन याद आ जाना चाहिए। दूसरा इस क्वेश्चन का आंसर है वो कोठारी कमीशन है। ठीक है, तो ये कोठारी कमीशन बनाया गया था 1964-66, इसको पॉपुलरली इंडियन एजुकेशन कमीशन बोलते हैं। तो कोठारी कमीशन ने काफ़ी सारे रिकमेंडेशंस दिए थे कि इंडिया का एजुकेशन सिस्टम किस तरह से बेहतर करना चाहिए और one of the best recommendations था थ्री लैंग्वेज फार्मूला। तो अगर आपको थ्री लैंग्वेज फार्मूला के बारे में पता है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिखो। दूसरी बात जो आपको याद रखनी है वो ये है कि इंडिया का पहला एजुकेशन कमीशन लॉर्ड रिपन ने बनाया था जब ब्रिटिश इंडिया पे राज करता था, और ये बना था 1882 में, और उस एजुकेशन कमीशन का नाम था हंटर कमीशन। तो ये आपको याद रखना है कि पहला एजुकेशन कमीशन हंटर कमीशन था जो 1882 में लॉर्ड रिपन ने बनाया था, और तीसरी चीज़ जो आपको याद करनी है, एक और बहुत ही फेमस एजुकेशन कमीशन है मुडालियार कमीशन, जिसको सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन भी बोलते हैं। तो अगर आप मुडालियार कमीशन को भी जानते हो तो आप वो भी लिखो। और तीसरी बात जो ये आ, मतलब तीसरी चौथी जो भी हुआ, मंडल कमीशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक चीज़ के लिए। अगर आपको मालूम है तो उसे कमेंट सेक्शन में लिखो, ये भी क्वेश्चन आ सकता है इस बार के एग्ज़ाम में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following scholars has used the term paradigm in scientific research. अब ये बहुत ही um, ऐसा क्वेश्चन है जो शायद हम जनरली uh, नहीं पढ़ते हैं, तो मैं इसे डिफ़िकल्ट की कैटेगरी में डालूंगी। इसका आंसर है टी एस कुन, यानी कि थॉमस सैमुअल कुन। आपने जनरली भी अगर हम लोग इंग्लिश लैंग्वेज यूज़ करते हैं तो आपने एक टर्म सुना होगा कि पैराडाइम शिफ्ट आ गया है। बेसिकली पैराडाइम शिफ्ट सबसे पहली uh, बार टी एस कुन ने यूज़ किया था, तो इसी वजह से पैराडाइम जो टर्म है वो साइंटिफिक रिसर्च में सबसे पहले उन्होंने ही यूज़ किया था। ठीक है, जो फोर्थ ऑप्शन है वो है ई एच कार। ठीक है, ई एच कार बेसिकली एक हिस्टोरियन है और हिस्ट्री मेरा सब्जेक्ट है इसलिए मैं इनके बारे में जानती हूँ। बाकी दो ऑप्शंस के बारे में अगर आप कुछ जानते हो तो आप उनके बारे में लिख सकते हो कि वो कौन थे। फ़िलहाल इसका आंसर यानी कि पैराडाइम टर्म देने वाले टी एस कुन थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है while doing research it is better to select hypothesis which is. अब ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं भी आता होगा तो आप ये अगर चारों ऑप्शंस पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। um, तीन ऑप्शंस हैं वो काफ़ी सेम से हैं, जैसे कि बी ऑप्शन है फिक्स्ड, सी है प्रूव्ड, डी है अप्रूव्ड। तो ये सारे सेम से ऑप्शंस लग रहे हैं, तो ऑब्वियसली जो तीनों सेम ऑप्शन है अब उनमें से कोई आंसर तो करेक्ट नहीं हो सकता, क्योंकि अगर एक करेक्ट है तो तीनों करेक्ट हो जाएंगे। इसलिए आप ऐसा ऑप्शन चुनो जो बाकी तीनों से बिल्कुल अलग है, वो है टेंटेटिव। बेसिकली हाइपोथेसिस तो वही आप चुनते हो जो आपको लगता है कि सही हो सकती है। अगर हाइपोथेसिस को अप्रूव कर दिया जाए तो वो एक थ्योरी में कन्वर्ट हो जाता है। हाइपोथेसिस मतलब ही ये है कि वो अभी अप्रूव नहीं हुई है, वो अभी टेंटेटिव है, यानी कि अभी भी वो उस स्टेज में है कि आपको लगता है कि वो सही है पर आपके पास प्रॉपर एविडेंस नहीं है वो उसे प्रूव करने के लिए, या आप उसे प्रूव करने के प्रोसेस में हो, करेक्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा टेंटेटिव। तो while doing research it is better to select a hypothesis which is tentative, यानी कि जिसके सही होने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा है। तो इसका आंसर है ए टेंटेटिव। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उससे सिमिलर मिलता जुलता क्वेश्चन हमने पिछली वीडियोस में भी डिस्कस किया है। क्वेश्चन है in which year was the University Grants Commission established. तो मैंने पहले भी यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के बारे में आपको पूरे डिटेल्स दिए हुए हैं, तो आपको वो वीडियो देखना चाहिए, पर फिर भी मैं यहाँ पे रिपीट कर देती हूँ। बेसिकली यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन 1953 में बनाया गया था, पर उसको जो स्टैट्यूटरी स्टेटस है, यानी कि जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से उसको स्टैट्यूटरी स्टेटस मिला वो उसे 1956 में मिला, यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन एक्ट जो पास हुआ था वो 1956 में पास हुआ था। और यही क्वेश्चन पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था, जो कि 5 January 2019 के पेपर में पूछा गया था। ठीक है, उसके अलावा ऑफकोर्स आपको याद रखना है कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। आपको ये याद रखना है कि जो फर्स्ट डायरेक्टर थे यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के वो थे शांति स्वरूप भटनागर। नेक्स्ट चीज़ आपको याद रखनी है कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का फंक्शन होता है कि यूनिवर्सिटीज़ का जो लेवल है एजुकेशन का उसे मेंटेन करना, उसे इम्प्रूव करना, तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके अलावा इंडियन एजुकेशन कमीशन जो कि बना था 1948 में एस राधाकृष्णन के अंडर, उन्होंने रेकमेंड किया था कि यूजीसी जैसी एक बॉडी बनाई जानी चाहिए, तो वो आपको याद रखना है। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो एनआईआरएफ रैंकिंग होती है वो मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी यानी कि human resources and development launch करता है, और यही मिनिस्ट्री हेल्प लेती है यूजीसी की एनआईआरएफ की रैंकिंग्स निकालने के लिए। तो एनआईआरएफ में मैंने ये उस टाइम क्वेश्चन पूछा था आपसे कि आपको बताना है कि कौन सी यूनिवर्सिटी नंबर वन पे आती है रैंकिंग में, तो उसका आंसर है आईआईएससी बेंगलुरु यानी Indian Institute of Science Bengaluru, वो नंबर वन पे आती है यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट में। अब इस वीडियो में आपको बताना है कि एनआईआरएफ रैंकिंग में कॉलेजेस की लिस्ट में सबसे बेस्ट कॉलेज कौन सा है, यानी रैंक वन पे कॉलेज कौन सा है। ठीक है, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था वो बेसिकली करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था कि कौन सी कंट्री ने ह्यूमनाइड ह्यूमनॉइड सोफिया को सिटीजनशिप दे दी है, उसका आंसर सऊदी अरेबिया था। तो अब वो उस टाइम के हिसाब से इम्पोर्टेंट था, बट वो अभी के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। तो मैंने अभी के लिए एक करंट अफेयर यहाँ पे इंक्लूड किया है, ये भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से ही रिलेटेड है। क्वेश्चन है, ISRO's dash launches Brazil's Amazonia satellite on March 1 2021। ये अभी रिसेंटली एक मार्च को हुआ है और ये साइंस एंड टेक से रिलेटेड है, तो मैंने एक साइंस एंड टेक का ही क्वेश्चन ले लिया। बेसिकली इसरो की आपको पता है पीएसएलवी जो कि लॉन्चर होता है, लॉन्चिंग व्हीकल, उसके डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स होते हैं। तो आपको बताना है कि इसरो के किस पीएसएलवी ने ब्राज़ील की अमेजोनिया को यानी कि सैटेलाइट है उसको लॉन्च किया है। इसका आंसर है P S L V C fifty one. ऐसे करंट अफेयर्स आपको बिल्कुल ध्यान रखने हैं कि उनकी बहुत ज़्यादा संभावनाएँ हैं एग्ज़ाम पेपर में आने के लिए। अब पिछला क्वेश्चन साइंस एंड टेक से था, तो एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछती हूँ, आपको बताना है कि इसरो के अभी प्रेजेंट डायरेक्टर कौन है। आप कमेंट सेक्शन में लिखो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी उस टाइम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट था, ये भी एक करंट अफेयर का क्वेश्चन था, पर अभी भी ये क्वेश्चन उतना ही ज़रूरी है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को एक्सचेंज नहीं किया। क्वेश्चन है, who is the head of the Western Ghats ecology expert panel यानी कि डब्ल्यू जी डबल ई पी। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि वेस्टर्न घाट्स जो आप जानते हो माउंटेन्स हैं जो कि वेस्टर्न स्टेट्स से होके निकलते हैं, उनका बहुत बुरी तरह से डिग्रेडेशन हो रहा था, इसलिए गवर्नमेंट ने ये पैनल बनाया था ताकि ऐसे डिग्रेडेशन को रोकने के लिए वो कुछ रिकमेंडेशंस दे। तो इस पैनल का हेड था थे सॉरी माधव गाडगिल। तो यह ये आपको याद रखना है, माधव गाडगिल ये बहुत ही ज़्यादा फेमस पैनल था और थोड़ा कंट्रोवर्शियल भी हो गया था। इसी से रिलेटेड एक पैनल था कस्तूरी रंगन पैनल, और आपको मुझे बताना है कि कस्तूरी रंगन पैनल का नाम क्या था। जैसे कि इसका नाम W G double E P है, कस्तूरी रंगन पैनल का क्या नाम था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हिस्ट्री से रिलेटेड है। हिस्ट्री के क्वेश्चन देख के तो मुझे मज़े ही आ जाते हैं, क्योंकि हिस्ट्री से रिलेटेड इतने ईजी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में कि मुझे लगता है कि सभी को बहुत अच्छा लगता होगा हिस्ट्री के क्वेश्चंस देख के। तो क्वेश्चन है, which princely state was taken by the British rulers under the doctrine of lapse. तो मेरे ख्याल से आपको सभी को मालूम है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या था। Doctrine of lapse basically introduce किया था लॉर्ड डलहाउजी ने, और इसका मतलब ये था कि अगर कोई भी इंडियन राजा एक नेचुरल एयर के बिना मर मर जाता है, यानी कि उसकी अपनी एक औलाद नहीं है, तो उसका कोई भी अडॉप्टेड सन उस राजा के मरने के बाद उसको कोई हक नहीं है उसकी गद्दी संभालने का। तो बेसिकली वो जो राज्य का साम्राज्य है वो ब्रिटिश एम्पायर के अंदर जुड़ जाएगा, आ, क्योंकि उसका अपनी कोई आ, अपनी कोई नेचुरल संतान या औलाद नहीं है। तो ये था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो ये इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड डलहाउजी ने, और ये बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल और इसकी इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा रिबेलियंस हुए। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंदर जो सबसे पहला स्टेट था जो एनेक्स किया गया था ब्रिटिशर्स द्वारा वो था सतारा। ठीक है, सतारा के अलावा और बहुत सारे स्टेट्स थे जैसे कि जैतपुर, संबलपुर, बाघाट, उदयपुर, नागपुर, झांसी। तो बेसिकली यहाँ पे दो ऑप्शंस दिए हैं, झांसी और उदयपुर। अभी उदयपुर राजस्थान वाला नहीं है, ये छत्तीसगढ़ वाला है, पर बेसिकली उदयपुर इसका सही आंसर नहीं हो सकता क्योंकि 1860 में इस स्टेट को वापस उसके जो रूलर्स थे, जो लोकल रूलर्स थे, उनको वापस दे दिया गया था। तो ब्रिटिशर्स का इस पर कोई कंट्रोल नहीं था। तो इसका आंसर ऑब्वियसली हो जाएगा झांसी, जहाँ की रानी लक्ष्मीबाई बहुत ज़्यादा फेमस है, जिन्होंने इस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के खिलाफ आवाज़ उठाई और उसके खिलाफ लड़ते लड़ते वो वीर गति को प्राप्त हुई। तो इसका आंसर होगा झांसी। आपको ये याद रखना है, ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन था और लॉर्ड डलहाउजी को तो आप बिल्कुल ही मत भूलना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं कुछ बोलना चाहती हूँ। बेसिकली ये हिस्ट्री का क्वेश्चन देख के मुझे याद आ गया। मैं सोच रही थी कि एक हिस्ट्री की Test सीरीज़ शुरू करूँ, मेडाइवल, मॉडर्न और एंशंट तीनों ही फेजेस की। तो आप लोग जो भी हिस्ट्री के एस्पिरेंट्स हो या हिस्ट्री आपका सब्जेक्ट है, अगर आप लोग चाहते हो कि मैं ये Test सीरीज़ शुरू करूँ तो प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन में लिखना, क्योंकि अगर आप डिमांड करोगे तभी मैं वो Test सीरीज़ लेके आऊँगी, वरना कोई फ़ायदा नहीं है मैं मेहनत करूँ और आपको उसकी रिक्वायरमेंट भी ना हो, नीड भी ना हो। तो अगर आपको चाहिए कि मैं हिस्ट्री की Test series शुरू करूँ तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। मैं इतनी ही बढ़िया, जैसे अभी हमने एक क्वेश्चन इतना बढ़िया डिस्कस किया, वैसे ही हम लोग बहुत सारे बढ़िया क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। तो अब जो क्वेश्चन है वो है which is the seventh planet from the sun. अब आपको मालूम है कि सोलर सिस्टम में नौ प्लैनेट्स हैं, आ, कुछ बुक्स में आठ लिखते हैं, प्लूटो को नहीं इंक्लूड करते हैं, पर जो भी है काफ़ी लोग होते हैं वो एक सॉन्ग की तरह याद कर लेते हैं, कोई you know जैसे बहुत सारे प्लैनेट्स याद रखना मुश्किल है। तो आ, मुझे ये प्लैनेट्स याद हैं। आपको मालूम है कि सन के जो सबसे करीब प्लैनेट है वो है मर्क्यूरी, तो आ, उसके बाद आता है वीनस, तीसरे नंबर पे अर्थ आता है। तो basically Mercury, Venus, Earth, Mars, फिर आता है जुपिटर, फिर आता है सैटर्न, फिर आता है यूरेनस। तो यूरेनस सेवेंथ प्लैनेट है सन से। यूरेनस के बाद आता है नेपच्यून और नाइन्थ नंबर पे आता है प्लूटो। तो प्लूटो जब मैं छोटी थी तो वो एक प्लैनेट की तरह काउंट किया जाता था, उसके बाद उसे प्लैनेट की कैटेगरी से हटा दिया गया था। तो ये सब तो साइंटिफिक फील्ड में चलता ही रहता रहता है चेंजेस वगैरह। पर फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर है यूरेनस, और आपको बाकी प्लैनेट्स के नंबर्स भी याद होने चाहिए। ये वाला जो चीज़ें हैं ये आप सिक्स्थ की साइंस की एनसीईआरटी में जो फर्स्ट चैप्टर है वहाँ से पढ़ सकते हो। उसमें सारे एस्टीरॉइड्स, मीटियोराइट्स, ये सारी चीज़ें उसमें इजीली बहुत अच्छे तरह से एक्सप्लेन की हुई हैं, तो आप चाहो तो उस बुक को भी रेफ़र कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है right to property is a, ये किस तरीके की राइट है? तो आपको मालूम होना चाहिए कि राइट टू प्रॉपर्टी पहले एक फंडामेंटल राइट थी, यानी कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट थी, पर उसको बाद में कॉन्स्टिट्यूशनल राइट से हटा के एक लीगल राइट बना दिया गया था। तो इसका आंसर है लीगल राइट। तो बेसिकली राइट टू प्रॉपर्टी को हटाने वाला जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था वो था forty fourth constitutional amendment act. Now आपका काम है ये बताना कि फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कौन से साल में लाया गया था। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सेकेंड क्वेश्चन जो है, जो मैं आप चाहती हूँ कि आप इसका आंसर दें, वो ये है कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, यानी कौन से नंबर का अमेंडमेंट था जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। तो ये दोनों क्वेश्चंस भी आपको इसका जवाब देना है कमेंट सेक्शन में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है who appoints the chief election commissioner of India. तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट। आपको पता है कि प्रेसिडेंट इंडिया का फर्स्ट सिटीज़न होता है और uh, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ होती हैं स्पेशली उनके चीफ्स को प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो अगर ये भी क्वेश्चन आता है कि इलेक्शन कमीशन एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है या एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एक संवैधानिक बॉडी है। ठीक है। आ, उसके अलावा अब आपका जो आ, काम है वो ये है मुझे अभी बताना कि अभी के टाइम पे चीफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है और हमारे इलेक्शन कमीशन में कितने लोग हैं, यानी कितने मेंबर्स हमारे इलेक्शन कमीशन में हैं। तो ये दो चीज़ें आपको आंसर करनी है कमेंट सेक्शन में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़रूरी है। ऐसे क्वेश्चन से आपको सीख लेनी चाहिए कि ऐसे क्वेश्चंस तो ज़रूर आने ही आने हैं, क्योंकि पहली बात ये सेंसस 2011 से रिलेटेड क्वेश्चन है और दूसरी बात ये यूपी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो यूपी से रिलेटेड सेंसस से क्वेश्चंस आने बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, आपको ये एक्सपेक्ट करना चाहिए और आपको यूपी से रिलेटेड सेंसस अच्छे से प्रिपेयर कर लेना चाहिए। तो क्वेश्चन है, as per 2011 census which district of UP has highest female literacy rate, यानी कि यूपी की कौन सी डिस्ट्रिक्ट के पास फीमेल लिटरेसी, सिर्फ लिटरेसी नहीं फीमेल लिटरेसी हाईएस्ट है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में एज पर सेंसस 2011 सेंसस। तो इसका आंसर है कानपुर। ठीक है, तो कानपुर में यूपी स्टेट में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लिटरेसी रेट है। अब आपको बताना है कि यूपी की सबसे कम फीमेल लिटरेसी रेट वाली डिस्ट्रिक्ट कौन सी है। बल्कि इसका आंसर इन ऑप्शंस में ही दिया हुआ है, तो आपके लिए इजी बना दिया मैंने। अगर आपको ये मालूम है कि इंडिया में कौन सा स्टेट का सबसे हाईएस्ट लिटरेसी है, ये तो बहुत ही कॉमन है, आपको पता ही होगा। आपको ये बता है, बताना है कि इंडिया का कौन सा स्टेट है जिसका लोएस्ट लिटरेसी रेट है। सिर्फ लिटरेसी, फीमेल और मेल नहीं, सिर्फ लिटरेसी रेट की मैं बात कर रही हूँ। अगर आप मेल और फीमेल भी लिख सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। तो आपको इन क्वेश्चंस का जवाब कमेंट सेक्शन में लिखना है, जल्दी से लिख दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following states provides largest contribution to wind energy in the country. तो इसका आंसर है तमिलनाडु। आपको ये पता होना चाहिए तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा विंड एनर्जी प्रोड्यूस होती है और ये बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूटर है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में, um, uh, जो इलेक्ट्रिसिटी विंड एनर्जी से निकलती है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following states has the largest area under forest, यानी एरिया वाइज कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट है। तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश। ये बहुत ही कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना है कि एरिया वाइज अगर फॉरेस्ट किसी स्टेट में सबसे ज़्यादा है तो वो है मध्य प्रदेश। और आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि परसेंटेज वाइज कौन सा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया है परसेंटेज के हिसाब से। और मैं आपको हिंट दे देती हूँ, वो एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, तो आप इसका आंसर भी कॉमेंट सेक्शन में लिखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following tributaries of Indus does not flow through Pakistan. तो uh, कौन सी ट्रिब्यूटरी है इंडस की जो सिर्फ इंडिया में फ्लो करती है, पाकिस्तान में फ्लो फ्लो नहीं करती? तो इसका आंसर है बियास। Um, तो ये आपको पता होना चाहिए। आपको ऑप्शंस में लिखना है इंडस की कौन सी पांच ट्रिब्यूटरीज़ हैं जो बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, uh, जैसे कि इसमें चार दी हुई हैं, तो आपको बताना है कि कौन सी एक ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम इंडस में नहीं दिया हुआ है। वैसे तो बहुत सारी हैं, पर पांच ऐसी ट्रिब्यूटरीज़ हैं जो लेफ़्ट हैंड साइडेड ट्रिब्यूटरीज है इंडस की, तो आपको पांचवी ट्रिब्यूटरी का नाम लिखना है ऑप्शंस में। अब लास्ट क्वेश्चन है, which of the following states is the largest producer of iron ore in India. तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर तो वैसे कर्नाटका होता है, पर क्योंकि इसमें ऑप्शन कर्नाटका है ही नहीं, तो इसमें से जितने ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें से हमें पता लगाना है कि largest contributor of iron ore production कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ओडिशा। तो आपको याद रखना है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कर्नाटका है, पर इस क्वेश्चन के हिसाब से इसका आंसर हो जाएगा ओडिशा। ठीक है, तो मैं मानती हूँ कि ये पंद्रह क्वेश्चंस डिस्कस करने में ये वीडियो काफ़ी लंबी हो गई। रीज़न ये है कि मैंने आपको बहुत सारे एडिशनल पॉइंट्स भी बताए, क्योंकि previous year questions डिस्कस करने का उद्देश्य सिर्फ ये नहीं है कि हम सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस ही डिस्कस करें, बल्कि उद्देश्य ये है कि हम उससे डिड्यूस करें कि किस तरीके के क्वेश्चंस इस बार के पेपर में आ सकते हैं। इसलिए उससे रिलेटेड जितनी भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है हमने डिस्कस करी, और जो मैंने एडिशनल क्वेश्चंस आपसे पूछे हैं प्लीज़ कोशिश करना कि आप उनके आंसर्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखो, आपका रिवीजन होगा। अगर आपको नहीं आते होंगे तो आप रिसर्च करके लिखो उनके बारे में। आ, मुझे लगता है काफ़ी क्वेश्चंस इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में फंस जाएंगे। तो ये थी आज की वीडियो। बाकी के जो पंद्रह क्वेश्चंस हैं फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर 2018 के, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगी। So until next time, take care, bye bye.